मुंबई से हारने के बाद पोली ने इसे ठहराया हार का असली जिम्मेदार जानकर आप भी यही कहेंगे नमस्कार बान खेडे स्ट्रेडे मुंबई में आज मुंबई इंडियन्स और रॉयल चलेंजर बेंगलूर के बीच इस सीजन का 31 मैच खेला गया जिसमें मुंबई ने पांच विकेट से जीत लिया है मुंबई की इस जीत के हीरो रहे आल राउंडर हार्दिक पांडिया जिन्होंने मात्र 16 गेंदो पर तावर थोड 37 रन बनाकर मुंबई को एक रुमाचक जीत दिला दी इस मैच में मुंबई ने टॉस जीत कर पहले फिल्डिंग चुनी बैंगलूर ने पहले बल्ले वजी करते निर्धार्द 20 ओवर में 177 रन बनाई जिसमें उनकी और से मौईन अली ने 50 रन जबकि एवी डिविलियस ने 75 रनों की पारी खेली इस लक्षर के जवाब में मुंबई ने इसे 19 ओवर में ही हासिल कर लिया जिसमें उनकी और से रोई शर्मा ने 40 रन और हार्दिक पांड़े ने नवाद 37 रन बनाकर टीम को जीद लाई मुंबई से ये 5 पिकेट्स के हारने के बाद RCB कप्तान विराट कोली ने कहा कि आज हमने बहुत अच्छा क्रिकेट खेला जिसका मुझे अनमान है गेंद के साथ आज हम पहले 6 ओवरों में इतने अच्छी ने दे लेकिन दोस्तों के बीच ओवरों में कड़ा संगर्श किय और अच्छी वापसी भी की बिराट कोली ने कहा कि अंत में हमें बाए हाथ के स्पीनर दो दाहिने हाथ के बल्ले वाजों के साथ जोखिम उठाना पड़ा जो इस हार की असली वजह बना आज हमें बल्ले वाजों को विशेश रूप से इस पीच पर और के साथ गती देना जोखिम बरा था जो दुरबागया से बंद नहीं हुआ कोली ने कहा कि आज मोहिन अली शांदार थे गेंद को अच्छी तरह से परहार कर रहे थे और बहुत दिल से गेंद वाजीबी कर रहे थे एक विरिस्ट खिलाडी के रूप में उनको जिम्मेदारी लेते देखना और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिए क्योंकि हम हार रोज ऐसी खबरे आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद